होटल दर折्ष को खोलने का यह निम्ने लिया है उस बारे में जब हमने वोटल वेफसाजियूं की प्रतिकश्चित किया जानने की कोशिश की तो उनका यह माणना है के कि अगर जो सोपी सरकार ने जारी की है अगर उसको और असान बना जाए तो उनको हुटल चलाने में और सुद्दा होगी और उन्होंने इसके बारे में खुशी विदार की हिमाचल सरकार ने होटल इंडस्ट्री को कुछ शर्तों के साथ होटल खोलने की अजाज़त दे दी है इसी संदर्ग में दलहौजी के होटल व्यवसाईयों ने खुशी प्रगट की है और हिमाचल सरकार का धन्यवाद भी किया है और इसके साथ ही अपने आपको आने वाले दि प्रियार भी कर रही है कि दलहौजी से सुभाश महाजन की रिपोर्ट लाइव भारत कि अधिन जिस्ट कार कल यह निवने लिया है कि वह वोटन डर्श्टी को खोड़ने जा रही है तो इस पारे में बादचित करने के लिए हमारे साथ शीष चड़ा जी है जो कि फैडरेशन और फोटन एंड रसेशन के पैडल मेंबर है और पूर देशक है प्रेटल निकम के ला लिए हो जो जो हुआ जाता है तो उस बारे में इस दिर जो माज़ा से कार लिया तो उस बारे में आपके क्या विचार है नमस्क्राइब जी पहले तो बहुत धन्यवाद किया आपने मेरे विचारों के लिए समय पर उंकठे बठे इमाचल सरकार ने पिछले तीन महीने से बहतरीन काम किया है COVID-19 के और प्रियटन की दृष्टी से सरकार का प्रदेश को खोलना एक अच्छा संकेत है कुछ ऐसे कारण है जो अलग-अलग associations और हमने भी फोरा पैनल से Secretary of Tourism और मान्यमुक्यमंत्री को भीजे हैं जो guidelines के अंदर कुछ changes आएं ताकि जो tourist इसमें आना है उसके लिए आने का जो SOP है Standard Operating Procedure वो एकदम सरल और सिंपल हो और उसी समय पे हमें ये भी मद्य नजर देखना है कि माचल प्रदेश में जो करोना से अभी काफी हद तक बचा हुआ है ने case भी कम आए और उसी ताइम पे प्रेटन की द्रिष्टी से जो है प्रदेश धीरे धीरे खुल है क्योंकि होटल वेवजाई तीन महिने से बिल्कुल बंद बढ़े हैं होटलों के अंदर एक ऐसी लाइन है हमारे होटलों की जहां आठमी पास से लेके M.B.A. से लेके B.A. हर वर्द को एक नौकरी का मौका मिलता है वो विचारे भी इस वकत घर बैटे हैं पर हमने फोरा पैनल की तरफ से एसोपीज के अंदर चेंजेज के लिए परियतन विभाग से लगातार हम संपर्त में हैं और हमें इसमें पूरी आशा है कि कुछी दिनों में इसमें और फिर बदल आएगा और परियतकों के लिए हिमाचल के दरवाजे पहले भी खूले दुबारा एकदम खूले रहेंगे आशिज के ओंगी पर सुना है कि वह कए को खोलने को अ उस बारे मिंए और तो जोने को तयार तो उस बारे में आप क्या कहेंगे की मनाली में हमारे बुधी प्रकाष ठाकूर जी है पैनल मेंबर प्रेम ठाकुर जी मैं हमारे रितेश प्षूट जी है उनसे भी कल से लगातार संपर्क चल रहा है और सभी का ये है कि अभी जो सरकार में स्टेंडर्ड ओप्रेटिंग प्रोसीजर निकाला है कि कोई भी प्रियाटक अगर हिमाचिर परदेश में आएगा तो उसकी मिनिमम स्टे पांच नाइट रहेगी नमबर दो बतर घंटे आने से पहले उसका कोविड नाइंटीन का नेगेटिव टेस्ट होगा और उसको जिस भी जिले में जाना है या किसी भी प्रियाटिंस थाल पर जाना है तो जब ये सारी जो है इनमें मोडैलिटीज को वरकाउट करेंगे होटल वाले और विभाग और कोई अच्छा रास्ता निगलेगा जिसके तो मनाली वाले भी कस्वाली वाले भी डेलाउजी भी सब जगा लोग खोल में को त्यार होगा कल जिस प्रकार हमाचल थिकार ने ये नर्ने लिया है कि लो हमाचल में प्रेटल गति विद्यू को बढ़ावा देने के लिए डेलाउजी और पूरे हमाचल में होटल गति विद्यू को शुरू करने जा रही है तो इस बारे में डेलाउजी के होटल वेपसानियों में भी की लायर है तो आयो इस बारे में टेलोजी के कुछ होटल में वेलसानियों से जानते हैं कि वो इसे निरने से खुश है और वो इसके बारे में क्या कहते हैं नमस्कार मेरा नाम राजिनर मलोत्रा जोट नेजर इंदपस्ता टलाजी सरकार की इस एहम पैसले का हम ठह दिल से स्वागत करते हैं कि उन्होंने इतनी जल्दी इतना एक एहम पैसला लिया है कि टूरिजम सेक्टर को फिर से खोल लेगा हम लोग पिषले तीन महिने से सड़े पहंसला लिया है हम इसके बहुत आपारी है और हमने अभी से अपनी इकतिविदियां शुरू कर दी है 15 जुलाई को हम अपना होटल खोल रहे हैं इसके रिगार्डिंग जो भी COVID-19 की गवर्मेंट ने हमें इंस्ट्रेक्शन दी हैं माचल सरकार ने हम उनको फुल्फिल कर हमने सारी त्यारियां शुरू कर दी है हमने अपने ट्रावल लेजंस को कॉल कर दिये हैं हम अपने स्थाफिंग को कॉल कर दिया है और पूरा होटल हम फिर से एक बार ऐस पर COVID-19 एक्टिविटीज जो भी एड्स्रेक्शन हैं COVID-19 को लेकर उसकी सभी तियारियों के साथ हम इसे बार अपने आपको मार्केट में लेकर आ रहे हैं